देसी गुलाब की कलम लगाने जा रहे हैं तो एक बात बिल्कुल जान लें कि उसमें भी सकर होते हैं, यानी कि वो टहनियाँ जिसमें कि फ्लावरिंग नहीं होगी, केवल ग्रोथ होती है। ये है देसी गुलाब की शकर टहनियाँ, इनमें फ्लावरिंग नहीं होगी, केवल ग्रोथ होती है। कलर में थोड़ी सी लाइट होती है और देखने में कच्ची सी होती है और लीफ बहुत बड़ी बड़ी निकलती हैं इनमें और थोड़े डिस्टेंस पे निकलती हैं, जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं कि लाइट कलर की है। अब मैं इसकी पत्तियां कुछ तोड़ करके आपको एकदम क्लियरली दिखाने की कोशिश करती हूँ। ये जो टहनियाँ हैं ये थोड़ी सी लाइट कलर की हैं और कच्ची जैसी होती हैं, इसमें केवल ग्रोथ होती रहेगी, लंबी लंबी होती जाएंगी और इसमें फ्लावरिंग नहीं होगी। अब ये है वो टहनियाँ जिसमें फ्लावरिंग होगी, तो ये देखिए थोड़ी सी डार्क ग्रीन कलर की है और थोड़े से कम डिस्टेंस पे इनमें शूट्स निकले हुए हैं, यानी कि जहां से आपके नए पत्तियां निकलती हैं। तो ये टहनियाँ जो है ये पक्की टहनियाँ हैं, इसमें ही फ्लावरिंग होती है। और वो जो शकर टहनियाँ मैंने पहले दिखाई थी उसमें कोई फ्लावरिंग नहीं होती, वो केवल ग्रोथ होती जाती है और प्लांट की हाइट बढ़ती जाती है और कुछ भी नहीं होता है उसमें। शकर टहनियों को आप कभी भी प्लांट से रिमूव कर सकते हैं कट करके, क्योंकि वो प्लांट की एनर्जी को पूरी तरह से खा लेती हैं, जिससे कि फ्लावरिंग कम हो जाती है प्लांट में। ये एक ही प्लांट की दो तरीके की किस्म की मैंने टहनियाँ आपको दिखाई, ये हर एक देसी गुलाब में होती ही हैं। इनकी कलम भी लगाई जा सकती है, लेकिन ये इनमें फ्लावरिंग नहीं होगी। इनको आप इंग्लिश फ्लावर की ग्राफ्टिंग के लिए यूज कर सकते हैं। अब जो पक्की टहनियाँ हैं उनको मैं कैसे किस तरीके से कट करके कलम की तरह ग्रो करती हूँ वो आप देख लीजिए। देसी गुलाब को आप टहनियों से यानी कि कलम से भी ग्रो कर सकते हैं, बहुत अच्छे से ग्रो होती हैं और ये मौसम उनके लिए बेस्ट होता है, बहुत अच्छे से ग्रो हो जाती हैं इवन पानी में भी। तो मैं आज आपको जो वीडियो में दिखाने वाली हूँ वो पानी में ही ग्रो करके दिखाने वाली हूँ। तो इस तरीके से टहनियों को छः आठ इंच की टहनियाँ लगभग काट लेंगे और सारी पत्तियाँ आप उसमें से हटा दीजिए। बहुत केयरफुली करना है ये सारी चीज़ें और उसके शूट्स को बिल्कुल भी डिस्टर्ब नहीं करना है। जहाँ से पत्तियाँ निकलती हैं वहीं पर नए शूट्स भी निकलते हैं, नई टहनियों की डेवलपमेंट भी वहीं से होती है। तो जितनी एक्स्ट्रा पत्तियां हैं वो सारी हटा दीजिए और टहनियों को छः आठ इंच में कट कर लीजिए इसी तरह से। इस तरीके से पत्तियां रिमूव कर देने से कलम को बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा एनर्जी अपनी वेस्ट नहीं करनी पड़ती है और बहुत आसानी से कलम ग्रो हो जाती हैं। तो ये जो शूट्स देख रहे हैं यही डेवलप होकर के लीव्स में कन्वर्ट होंगे। मैं इसकी अपडेटेड वीडियो आप लोगों से ज़रूर शेयर करूंगी। अभी आज की वीडियो में मुझे ये शेयर करना बहुत ज़रूरी था कि किस टाइप की टहनियों से आप प्लांट ग्रो कर सकते हैं। किसी भी कंटेनर में नॉर्मल टैप वाटर आप फिल करके इस तरीके से टहनियों को ऊपर के डायरेक्शन की तरफ रख करके रख दें। जो शूट्स हैं वो ऊपर की तरफ रहें, नीचे की तरफ नहीं, क्योंकि कभी-कभी टहनियाँ उल्टी रख देने से शूट्स नहीं डेवलप होते हैं। तो इस तरीके से सारी टहनियों को रख देंगे और इतनी पतली टहनियाँ भी डेवलप हो जाती हैं, इसलिए कोई टेंशन वाली बात नहीं है। अगर आपके पास में बहुत मोटी टहनियाँ नहीं है तो भी आप इस तरीके से कलम से प्लांट को ग्रो कर सकते हैं। ध्यान रहे, गुलाब की कलम जिस भी कंटेनर में आप पानी से ग्रो कर रहे हैं उस पानी को तीन से चार दिन में चेंज करते रहें, क्योंकि जो प्लांट की ग्रोथ है वो पूरी तरह से डिपेंडेंट है वाटर पर। तो वाटर को चेंज करते रहें जिससे कि उसकी एनर्जी चेंज होती रहे। इन ब्रांचेस की अपडेट मैं जल्दी आप लोगों के साथ में शेयर करूंगी। I hope आज की वीडियो आप लोगों को पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। इंस्टाग्राम और फेसबुक पर फॉलो करें। आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ में। तब तक के लिए बाय बाय, हैप्पी गार्डनिंग।